C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक शहनाई, भाग एक।
सफ़ा नंबर अड़सठ। सबक दस। मेरी बिल्ली। मेरी बिल्ली मेरी बिल्ली, उजली उजली मक्खन जैसी, लंबी लंबी मूछों वाली, नीली नीली आँखों वाली, नरम मुलायम चिकनी चिकनी, खाल है उसकी रेशम जैसी। सर्दी में है रंग दिखाती, पंजों से वो गेंद पकड़ती, दांतों से फिर हमला करती, चुपके से रातों में आकर गरम रजाई में सो जाती। मेरे जागने से पहले ही सुबह सवेरे छू हो जाती। मेरी बिल्ली मेरी बिल्ली।
प्रोफेसर असलम आज़ाद। सफ़ा नंबर उनहत्तर। असातिज़ा के लिए हिदायात। उस्ताद बच्चों से सवाल करें कि बिल्ली की मूछें कैसी हैं। बच्चों के जवाब की रोशनी में तख्ते स्याह पर लंबी लिख दें। फिर सवाल करें कि बिल्ली किस मौसम में अपना रंग दिखाती है। बच्चे कहेंगे, सर्दी। अब सर्दी भी तख्ते स्याह पर लिख दिया जाए।
फिर बच्चों से सवाल करें कि बिल्ली की खाल कैसी होती है। उस पर बच्चे जवाब देंगे, नरम, मुलायम और चिकनी। आप उनमें से लफ्ज़ चिकनी और मुलायम तख्ता स्याह पर लिख दें।
उसके बाद उस्ताद बच्चों को बताएँ कि लफ्ज़ लंबी में लाम पर जो आवाज़ है वो लाम ज़बर लाम की है। लफ्ज़ चिकनी में चे की आवाज़ ज़ेर चे की है और मुलायम में मीम की आवाज़ पेश मीम की है।
अब बच्चों को बताएँ कि उर्दू में ज़बर, ज़ेर, पेश के लगाने से आवाज़ें बदल जाती हैं, जैसे अन, इन, उन।
अब उन्हें तख्ते स्याह पर ज़बर, ज़ेर, पेश लिख कर दिखाएँ। ज़बर, ज़ेर, पेश।
तख्ता स्याह पर नर्म लिखकर मालूम करें कि इसमें नून पर ज़बर की आवाज़ है या ज़ेर की। बच्चों के जवाब की रोशनी में उन्हें शाबाशी दें। तख्ता स्याह पर उजली लिखकर मालूम करें कि इसमें अलिफ पर आवाज़ कौन सी है। अलिफ ज़बर की, अलिफ ज़ेर की या अलिफ पेश की। बच्चों की जवाब की रोशनी में उन्हें बताएँ कि लफ्ज़ उजली में अलिफ पर पेश की आवाज़ है। अब उन लफ्ज़ों को तख्ता स्याह पर लिखकर ज़बर, ज़ेर, पेश की मश्क कराएँ। बन, बिन, बुन। पन, पिन, पुन।
टप, टिप, टुप।
तख्ते स्याह पर आन, आप और आटा लिखकर बच्चों को बताएँ कि इन लफ्ज़ों में अलिफ पर मद लगाया गया है, इससे उसकी आवाज़ लंबी हो गई है। फिर बच्चों से मालूम करें कि नज़्म मेरी बिल्ली में कौन से लफ्ज़ हैं जिनमें अलिफ पर मद है। बच्चे बताएँगे, आँख, आकर। अब लफ्ज़ बिल्ली लिखकर बच्चों से मालूम करें कि इस लफ्ज़ में लाम की आवाज़ कितनी कितनी बार आ रही है। बच्चे कहेंगे, दो बार। उन्हें बताइए कि जिन लफ्ज़ों में एक हर्फ की आवाज़ दो बार आती है, उस पर तशदीद लगी होती है। तशदीद की अलामत तख्ते स्याह पर बनाएँ। तशदीद। अब बच्चों से मालूम करें कि इस नज़्म में कौन से अल्फाज ऐसे हैं जिनमें तशदीद लगी है। बच्चे बताएँगे, मक्खन। इस तरह उन्हें और कुछ लफ्ज बताएँ। अब्बा, बट्टा, पट्टा, पत्ता, पत्ती।
सफ़ह नंबर सत्तर। मश्क। एक, इन लफ्ज़ों को लिखवाइए। बिल्ली, खाली जगह। उजली, खाली जगह। नर्म, खाली जगह। सर्दी, खाली जगह। दो, मिसरे मुकम्मल कराइए। मेरी खाली जगह, मेरी बिल्ली। उजली, खाली जगह, मक्खन, खाली जगह। खाली जगह, मुलायम, खाली जगह, चिकनी। खाल है उसकी खाली जगह जैसी। खाली जगह से वो खाली जगह पकड़ती। दांतों से फिर खाली जगह करती।
सफ़ा नंबर इकहत्तर। तीन। मिसाल के मुताबिक कॉलम अलिफ के अल्फाज को कॉलम बी से मिलवाइए। कॉलम अलिफ, लंबी, गेंद, रेशम जैसी, गरम, नीली। कॉलम बे, पकड़ती, खाल, मूछों, आँखों, रजाई। चार, दर्ज ज़ैल अल्फाज को हुरूफ तहज्जी के एतबार से लिखवाइए। गेंद, बिल्ली, उजली, सुबह, खरगोश, दांत, रात, सेब, नीम, शाम, तरबूज, चिकनी, खाली जगह।
सफ़ह नंबर बहत्तर। पाँच। नीचे दी हुई तस्वीरों के नाम लिखवाइए। बिल्ली, खाली जगह। आँख, खाली जगह। चश्मा, खाली जगह। हाथी, खाली जगह। बकरी, खाली जगह। कबूतर, खाली जगह। छः, चश्मे में रंग भरवाइए। यहाँ पर एक बच्ची की तस्वीर दी हुई है जो चश्मा पहने है, उस चश्मे में रंग भरने हैं।
सफ़ा नंबर तिहत्तर, सात। नीचे दी हुई तस्वीरों को देखकर दुरुस्त इमला लिखवाइए। लिहाफ, खाली जगह। सूरज, खाली जगह। सांप, खाली जगह। चिराग, खाली जगह। अंकूर, खाली जगह। मुर्गा, खाली जगह।
सफ़ह नंबर चौहत्तर। आठ। दर्ज ज़ैल अल्फाज बुलंद आवाज़ से पढ़वाइए। ज़बर, अदब, ख़त, शजर, बशर, नज़र, शब, रंग, शरबत, ज़ेर, जिस्म, क़िस्म, तितली, दिन, दिल, नीली, तीतर, पेश, खुदा, उर्दू, वुज़ू, रुत, रुख, रुसवा, सुबह, तजदीद, इज़्ज़त, शिद्दत, मोहब्बत, रद्दी, क़ुव्वत, मुरव्वत। नौ। दर्ज ज़ैल लफ्ज़ों को ज़बर, ज़ेर, पेश और तशदीद वाले अल्फाज को उनसे मुताल्लिक़ ख़ानों में लिखवाइए। बस, फ़न, रस, जुदा, रब, हिना, जग, चुप, इज़्ज़त, मुर्ग़, मदद, मुसाफिर, तैयार, उन्नीस, अब्बा, बिल्ली।
ज़बर, खाली जगह खाली जगह खाली जगह खाली जगह। ज़ेर, खाली जगह खाली जगह खाली जगह खाली जगह। पेश, खाली जगह खाली जगह खाली जगह खाली जगह। तजदीद, खाली जगह खाली जगह खाली जगह खाली जगह।
सफ़ा पचहत्तर। दस। इन लफ्जों को लिखवाइए। शिद्दत, खाली जगह। कुर्बानी, खाली जगह। सजा, खाली जगह। सितारा, खाली जगह।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक शहनाई भाग एक। वाचन स्वर उज़मा जमाल जाफरी और असर नवाज़ उस्मानी। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो। ध्वनियांकन विकास सांगवान। निर्माण सहायक मीनाक्षी कुकरेती। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.